हेलो फ्रेंज में नम अकास सेंग है और आप लोग का फिर से स्वागत है एत्री बिदस में तो आज की टेक न्यूस स्टार्ट करेंगे सबसे पहले न्यूस से जो आ रही है जियोनी की साइट से जियोनी का एक न्यू फोन लॉंच हो गया है आज जिसका नाम है सिक्स प्रो औ क्योंकि 1st of October से अबलेवल है मार्केट में और यह फोन बेसिकली ऑफलाइन मार्केट के लिए मेरे को जहां तक लग रहा है क्योंकि इनने सिर्ट रिटेल स्टोर बताए है इनने कोई ऑनलाइन वेबसाइट नहीं जहां से आप इस फोन को खट सकते हैं बटेंने यह करिए जो इनका 1st VR headset है इंडिया के लिए जिसकी अवाउंट एक रखे है 2499 आपको चलती से मैं मोईल की स्पेसिफिकेशन बता देता हूं S6 Pro की आपको इसके अंदर 5.5 इंच की Full HD display देखने के लिए मिलती है 2.5 d cup glass के साथ इसके अंदर आपको 1.8 GHz का OctaCrow processor देखने के मि रेर कैमरा मिलता है और फ्रेंट फेसिंग कैमरा आपको 8 Megapixel का मिलता है बैटरी आपको इसके अंदर 3130 की देखने के लिए मिलेगी MH की और Android Marshmallow भी रन करता है कुछ चीज़े और इसके अंदर एक्ट्रा दी गई है इसके अंदर आपको वीडियो एडिटिंग सॉफ्टर म मिलते हैं आपको desktop editing software मिलते हैं काफी सारे application मिलते हैं और ये दो screen में split हो सकता है फोन आप एक में notification application notification के लिए यूज कर सकते हैं और एक के अंदर आप वीडियो देख सकते हैं अगली उसकी बात करते हैं जो की related है Coolpad से Coolpad ने अपना new phone launch कर दिया जिसका नाम है Coolpad Note 5 और यह आ देखने के मिलती है specification की बात करें तो आपको इसके अंदर 5.5 इंच की full HD display देखने के मिलती है 2.5 d cup glass के साथ इसके अंदर processor आपको snapdragon 617 देखने के मिलते है जो की octa-core processor 1.5 GHz की speed पे और इसके अंदर आपको 4GB RAM 32GB internal storage जो की expandable है 64GB तक और आपको इसके अंदर 13MP का rear camera मिलते है with dual LED flash और front facing camera आपको 8MP का मिलते है जिसका खुद एक LED flash है और आपको इसके अंदर android marshmallow दीखता है 6.0.1 और इसके अंदर आपको fingerprint scanner मिलते है back side पे जिसको यह बोलते हैं कि 0.5 second में यह आप phone unlock कर देगा और यह 4G और volti support करता है और hybrid sim slot के साथ आपको मिलता है और इस phone की price की बात करें तो यह phone आपको available होगा 10,999 रूपीज पे Amazon के through जो कि 20 अक्टूबर से इसकी sales स्टार्ट होगी और open sale होगी कोई आपकी flash sale नहीं हो रही अगरे इसकी बात करते हैं जो आ रहे है Xiaomi की side से Xiaomi ने पहला phone निकाल दिया है जिसका नाम रखा है Redmi 3S Plus जो कि सिर्फ offline market को focus करेगा औ वैसे भी Xiaomi ने कुछ दिन पहले मैंने अपनी टैक्निस मों भी दियाता है कि उनने बोला है कि वो अपने offline market को expand करना चाते हैं और और उन्हें कई दो companies के साथ partnership भी करी है अपने offline market के लिए तो इसके अंदर आपको phone जो phone मिलने वाला है वो काफी same है prime की जा साथ जो 3S Prime है आपको मिलेगा रैम आपको इसके अंदर 2Gb मिलेगी प्राइम में आपको 3Gb मिलती है और आपको इसके अंदर 13MP rear camera 5MP front facing camera और आपको इसके इंटरन स्टोरी 32Gb की मिलती है 4G supported fingerprint scanner मिलता है और बैटरी आपको इसके अंदर 4200mAh की मिलती है और Android Marshmallow पी रन करेगा और मैं आप इनके offline market को expand करने के लिए है तो यह काफी अच्छा इनके लिए इनके लिए काफी Xiaomi के लिए तो काफी अच्छा होगा अगरी इसकी बात करते हैं जो आ रही है STC के साइट से STC आपना new phone launch कर दिया है जिसका नाम है STC Desire 10 Lifestyle और इसकी price रखी गई है 15,990 रुपीज आपको य 3GB RAM के साथ यह phone आता है 32GB आपको इसके अंदर internal storage मिलेगी और 2TB आपको expandable storage मिलती है dual SIM supported यह phone है और Marshmallow 6 पे रण करेगा बैटरी आपको इसके अंदर 2700 की मिलती है MH की और यह 13MP rear camera के साथ आता है और 5MP front facing camera के साथ और इसके अंदर जो इनके STC boom sound यह सब होते हैं वो सब आप इसके बात करतें जो आ रही है Sony की साइट से Sony ने अपना एक new phone launch कर दे जिसका नाम है Xperia XZ जो की available होगा 10th of October से और इसकी price जो रखी गई है 51,990 रुपीज रखी गई है बट यह कम में भी मिल सकता है around 49,000 के अभी confirm नहीं है price और इसके अंदर आपको सबसे पहली चीज तो एक new technology देखने के मिलती है rear camera में इसका नाम है triple image sensing technology और आपको इसके अंदर 5-axis stabilization देखने के मिलती है जिसमें आप video smoothly record कर सकेंगे और image भी capture कर सकेंगे specification की बात करें तो आपको इसके अंदर 5.2 inch की full HD display देखने के लिए मिलती है snapdragon 820 पर मिलेगा आपको और speed 2.15 GHz की होने वाली है 3 GB RAM होने वाली है 64 GB internal storage और आपको यह dual SIM पर मिलेगा यह phone जो 4G और वोल्टी भी support करता है और battery आपको इसके अंदर 2900 damage की देखने के लिए मिलेगी और camera के बारे में आपको बताई चुका हूँ इसके अंदर आपको rear camera 23 megapixel का मिलता है और front facing camera 13 megapixel का और back camera में आपको मैं technology बचा help band का कुछ जो cost करेगा 9000 वो आपको free में मिल जाएगर आप pre-order करते हैं इस phone को तो friends आची tech news में इतना ही अगर आपको यह video पसंद आए तो please like कीजे इस video को share कीजे अपने friends और family के साथ और अगर आप अभी तक मेरे subscriber नहीं है तो please मेरे चैनल को subscribe कर लें और मैं आप से फिर स कर सकते हैं आप about पर जाके और या आप मेरे comment section में comment करके मेरे को बता सकते हैं तो आप आप से मुलागात हो कि अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाए